हेलो जी, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? मैं Renu एक नए वीडियो में आप सबका वेलकम करती हूँ। और टाइम आप देख सकते हैं, ये है शाम का टाइम, मतलब <laughs> देखने में तो क्या नहीं दिखेगा, मैं बता देती हूँ। शाम का टाइम है, हम लोग गांव गए थे, उस दिन का व्लॉग है ये। तो रास्ते में हम लोग कहीं रुके थे, जहाँ रुके थे वो बता देती हूँ। ये है गोठड़ा, गोठड़ा में आई का कोई हॉस्पिटल है, तो वहाँ हम लोग रुके थे क्योंकि मम्मी को बिट्टू लेकर आया था वहाँ पर, और हम लोगों को सुबह ही पता चला था। और इसी कारण से भी हमारा मेन वहाँ जाना हुआ कि मम्मी को गोठड़ा लेकर आए थे, मम्मी की आंखों में कोई तकलीफ़ थी और वैसे भी मम्मी की तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी। विकास खुराना, डॉक्टर विकास खुराना लिखा है ना, तो यहाँ पर देखो नैनी के पापा और मम्मी दोनों बैठे हैं, इनका नंबर आने वाला है। और मैंने सोचा चलो यहाँ से नया व्लॉग स्टार्ट करते हैं। हम लोग चले गए थे, उसके बाद में मैंने सोचा चलो इस टाइम से व्लॉग स्टार्ट करना चाहिए। और मम्मी की आंखों में जो तकलीफ़ थी ना, वो आज नहीं कई दिन से शुरू हो रही थी। तो आज सुबह ही बात हुई थी कि चलो मम्मी को वहाँ हॉस्पिटल में दिखाएंगे। और दोनों दीदी जो है ना, वो अचानक से ऑटो वो होता है ना कि कोइंसिडेंटली पहुंच गए थे, तो वो दोनों दीदी भी आए और हम लोग आ चुके हैं घर पे। घर पे शाम के पाँच साढ़े पाँच बजे के लगभग हम लोग पहुँचे होंगे, क्योंकि मम्मी का नंबर ही बहुत लेट आया, कम से कम चार साढ़े चार तो इनका नंबर आया है, एक सौ पैंतालीसवां नंबर था। और नंबर इन्होंने पहले नहीं लगाया, वो दिन में फ़ोन पे लगा लेते ना तो सही रहता, टाइम से आ जाता, लेकिन वहाँ जाने के बाद में नंबर लगवाया ना तो फिर इतना लेट आना ही था। और यहाँ पर पहुँचने के बाद में दीदी और हम लोग बैठे हुए बातें कर रहे हैं, और थोड़ी देर पहले ही बड़े भैया आए और बड़े भैया पता है क्या कह के गए कि तुम लोग पहले से ही साँठ गाँठ करके आए हो शायद, लेकिन कोई साँठ गाँठ नहीं थी। मम्मी को हमने नहीं बताया था कि हम लोग आ रहे हैं, लेकिन हमें ये पता था कि मम्मी आज जो है ना इधर आई टेस्ट के लिए आने वाली है। और हम लोगों ने सोचा चलो उधर चलते हैं और फिर श्याम बाबा के जाएंगे वहीं से। लेकिन जिस काम के लिए निकले थे वो काम तो नहीं हुआ, और जिस काम के लिए नहीं निकले थे वो काम हो गया। यहाँ पर आते ही घर वालों ने जो <laughs> वो होता है ना कि जिस तरीके का रिएक्शन दिया वो तो आप समझ सकते हो। आते ही किस टॉपिक पर बात होनी थी वो सारे बातें शुरू हो गई। घर वालों को फेस करना जो होता है ना वो सबसे बड़ा मुश्किल काम होता है। कैमरे पर बोलना और सामने फेस टू फेस सबके सामने आना, ये एक अलग बात हो जाती है। तो यहाँ पर फेस टू फेस हम लोग मिल गए थे, नहीं पता था कि दीदी आ जाएंगी। मुझे घर में दीदी से और बड़े भैया से डर लगता है बहुत ज़्यादा, पापा जी से भी लगता है, लेकिन पापा जी इतना फेस टू फेस बोलते नहीं हैं और ये बोलते हैं। तो इनसे वो होता है ना कि एक टाइप से घर में कुछ बड़े ऐसे होते हैं जिनकी आंखों से भी डर लगता है, तो वैसे उन बड़ों में से हैं बड़ी वाली दीदी और बड़े वाले भैया, जिनसे घर में कोई भी बात हो तो कुछ भी कहने में वो होते हैं ना एक हेजिटेशन सी वो महसूस होती है। तो ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग। अब जाना है इन सबको हॉस्पिटल। और कौन कौन जा रहा है? मम्मी, पापा जी, नैनी के पापा, विशाल और शिवांश, पांचों को हॉस्पिटल जाना है और पांचों के नंबर लिखवाने हैं मुझे। तो अभी यहाँ पर ये नंबर लिखवाने के लिए ना पर्ची वगैरह निकाली है, नंबर मैंने लिया, तो इनका नंबर एक डेढ़ बजे के लगभग था, जिसके कारण से फिर इनको निकलना था ग्यारह बजे। और आज दीदी भी जाएंगी, तो जी जब दीदी मतलब दीदी जाएंगी तो मम्मी ने अपनी संदूक जो है ना वो खोलने का प्लान बनाया।
तो जी ये देखो,
सिलाई मशीन नहीं हो तो आप ऐसे भी टाका लगा सकते हैं। हमारे जीजी ना हाथ से टाका लगा करके और कपड़े सही कर लेती हैं। ये पेटीकोट थोड़ा सा उच्च लंबा है तो इसको छोटा किया जा रहा है। जीजी पहन के जाएँगी।
पता कर करे
पवन ना रे।
पति बात तो कर ली जाए फ़ोन ना दे फ़ोन बात करो।
बिट्टू कर ली बात करी।
करी
ये मैं दो हज़ार तेईस को नाम ही दो हज़ार बाईस बाईस का ही सारा।
बाईस हो गया लास्ट बाईस। तो कपड़ा को तो कर लो ठीक है।
तो यहाँ पर अचानक से पापा जी आ गए थे और आप देख रहे होंगे किस तरीके का माहौल हो गया। एकदम से सब चुप हो गए, हम लोग बातें कर रहे थे और सबके मुंह पे ना एकदम से टेप ही लग गई समझ लो। और ये जो पर्चियाँ रखी हैं इनमें मम्मी का निकालना है, मम्मी पिछली बार जब हॉस्पिटल गए थे वो वाला, और डॉक्टर की जो राइटिंग है वो समझ में नहीं आ रही थी, तो इन्होंने कहा कि आप देख कर बताओ। बट मतलब बच्चों ने कहा, बिट्टू ने कहा कि चाची आप देख कर बताओ। मैंने कहा ठीक है मैं देखती हूँ। और डॉक्टर साहब ने पता है <clears throat> वो होता है ना कि पर्ची के बीच में जो लिखते हैं, एक तो ऊपर डेट डालते हैं और एक बीच में लिखते हैं, तो बीच में लिखा हुआ था, मैंने बाद में ढूंढा, फिर मैंने बाद में बिट्टू से कहा देख मैं पढ़ी लिखी हूँ इसीलिए पढ़ी लिखी नहीं कहते मुझे। तो फिर उसके बाद में सब लोग हंसने लग गए कि देख इसने फिर भी ढूंढ लिया और तुम लोग बहुत देर से लगे हुए थे, अभी तक नहीं ढूंढ पाए थे। तो यहाँ पर बिट्टू बना रहा था क्लिप और वो क्लिप बनाते बनाते बहुत सारी ऊट पटांग बातें करता है, आप सबको पता ही है, तो वो किए जा रहा था। और ये देखिए मम्मी की संदूक आ चुकी है, दोनों दीदी जो है उनको निकालनी है साड़ियाँ। हर एक माँ के पास बेटी जो होती है ना वो इसी तरीके से उनकी माँ की संदूक खोल लेती है जाते ही। कौन कौन ऐसा करता है बताना, मतलब माँ जब तक हम संदूक नहीं खोलते ना माँ पीछे पड़ी रहती है, चाहे माँ की संदूक में चाहे कुछ भी ना हो लेकिन वो फिर भी करती रहती है, इसमें से कुछ निकाल ले तेरे लिए। मतलब ये माँ का प्रेम होता है। वो कहती है कि मेरे पास जो है उसमें से तू कुछ ना कुछ ज़रूर लेकर जा, चाहे कम हो ज़्यादा हो लेकिन उसमें से लेके जा। तो यहाँ पे मेरी मम्मी भी ऐसे ही करती है और ये मम्मी जो है यहाँ पे ये भी ऐसे कर रहे थे। तो यहाँ पे दोनों ने, दीदी ने संदूक खोली है और अब इसमें मैं भी मुहिम में जुट जाऊँगी। मम्मी के साथ पता है एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग है कि मम्मी हमेशा मुझे भी बोलती हैं कि तेरे को अच्छा लगता है वो निकाल ले। मतलब हम, आप जानते होंगे कि हम पंडिताई का काम करवाते हैं तो पंडिताई में ना ये कपड़े वगैरह आते रहते हैं, तो मम्मी हमेशा जब मैं जाती हूँ ना तो मेरे सामने भी खोल देती हैं, देख तेरे लायक साड़ी आई है, तेरे लायक सूट आया है। लेकिन वो होता है ना मेरे को यूँ लगता है कि हाँ मुझे लेना चाहिए, उस टाइम पे मैं ले लेती हूँ, और जब मुझे लगता है कि नहीं अभी नहीं लेना तो फिर नहीं लेते हैं। और दीदी दोनों है ना उन्होंने अपने जैसे <clears throat> वो होते हैं ना अपने हिसाब से जो साड़ियाँ निकाली थी उसमें मुझे भी इन्वॉल्व किया और बोला कि Renu तू है ना छांट के बता इनमें से कौन सी साड़ी मुझे लेनी चाहिए। मैंने कहा ठीक है मैं बैठती हूँ। दोनों दीदी के लिए फिर मैंने सिलेक्ट की हैं इनमें साड़ियाँ और मैंने भी एक एक साड़ी दोनों दीदी को दी है, भाभी ने भी दी है, बड़ी वाली भाभी ने भी दी है।
अब वो साड़ियाँ जो हैं वो मैं आप लोगों को वीडियो में नहीं दिखा पाई क्योंकि मैं लेकर गई, रात को मैंने दी और फिर वो पैक भी हो गई। यहाँ पर बिट्टू ने क्लिप बना दी, नहीं तो ये वाली क्लिप भी मैं नहीं बना पाती क्योंकि मुझे याद ही नहीं रहता। जब सब लोग इकट्ठे होते हैं ना तो सब लोगों के साथ में बातें करते हुए कैसे समय निकल जाता है कुछ पता नहीं चलता। और यहाँ पर ये वाली जो साड़ी थी ना, ये काफ़ी प्यारी थी, इसका प्रिंट भी काफ़ी प्यारा था। तो मैंने दीदी को कहा दीदी आप ये ज़रूर तैयार करना। और छोटी वाली जीजी जो है ना वो इतना इंटरेस्ट नहीं लेती, वो पहले कह देती हैं कि तुम लोग देख के और फिर मेरे को अपने आप बता देना, मैं ले लूँगी। वही मतलब मेरे के ऊपर पूरा छोड़ देती है कि Renu तू देख लेना और जो तेरे को अच्छा लगे ना वो निकाल देना, वही मैं ले लूँगी। मैंने कहा ठीक है, जब आपको इतना मेरे ऊपर ओवर कॉन्फिडेंस है तो मैं उस चीज़ में आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी। और यहाँ पर कई सूट के कपड़े भी थे, जैसे गर्मियों में सूट नहीं सिलवाते हैं वो सूट के कपड़े भी थे। तो मम्मी ने मेरे को भी ऑफ़र किया था कि तू सूट के कपड़े तेरे लिए निकाल ले, लेकिन बस वही होता है ना कि मन में यही था कि नहीं मम्मी जीजी लेके जाएंगी, जीजी की बेटियां हैं तो जीजी को ही दो, मेरे को तो वैसे भी मैं ले आऊँगी जब मेरे को चाहिएगा। तो मैं नहीं लेकर आई। और एक चीज़ और बताऊँ आप लोगों को, मेरी दोनों ननद ऐसी हैं कि वो अपने मुंह से मांग कर उन्होंने आज तक कुछ भी नहीं लिया है। जो मतलब हम लोगों को अच्छा लगता है, हमें जो भी ऐसा लगता है कि हमें ये देना चाहिए हम देते हैं, लेकिन उन्होंने कभी अपने मुंह से ये नहीं कहा कि भाभी मुझे ये वाली साड़ी पसंद है। मतलब कि हम पूछते हैं फिर भी वो नहीं बताती हैं। तो ये <clears throat> जो होता है ना, कई लोगों से मैंने सुना है कि ननद ने ये मांग के लिया, वो मांग के लिया, तो वो सारी चीज़ें मेरे घर में मैंने नहीं देखी कभी भी। मेरी ननद जो है आज तक हुआ है, जब मेरे बच्चे हुए जब से लेके और शादी हुई जब से ही मान लो, कभी भी कोई चीज़ ऐसी नहीं थी जिस मतलब इस तरीके का कोई सीन क्रिएट हुआ हो। और शादी के बाद में होता है ना कि संदूक खुलाई में उठवाते हैं कि ननद साड़ियाँ उठाएं अपनी पसंद से, तो उस टाइम पे भी इन्होंने एक एक साड़ी ऐसे ही उठा ली थी, नॉर्मल जो होती है। मैंने कहा दीदी अच्छी सी उठा लो, रोज़ रोज़ थोड़ी ना मौका मिलता है। कह रही नहीं बाकी तेरी तैयार हैं, ये वाली मैं ले लूँगी, यही मुझे अच्छी लग रही है, डेली वेयर में है। तो वो चीज़ भी मुझे काफ़ी पसंद आई। मैंने कई शादियों में देखा है कि ननद को जब वो वाला मौका मिलता है उसमें ननद खूब बाजी मारती हैं, लेकिन मेरी ननदों ने वो बाजी भी नहीं मारी। तो चलो ये वाली बातें बहुत हो गई। अपना अपना एक्सपीरियंस जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना इस घटना से रिलेटेड, जो कि मैंने आज आप लोगों के साथ में शेयर किया कि संदूक खुलाई पर किसके यहाँ पे किसने कितनी साड़ियाँ दी। मेरी तो एक एक साड़ी निकली थी, एक एक मैंने एक्स्ट्रा वैसे दी थी ज़बरदस्ती, इन्होंने लिया ही नहीं, कह रहे नहीं तू छोटी है तू पहनना। और यहाँ पर ये हेलमेट का पोस्टमार्टम तैयार कर रहे हैं, अब पता नहीं इसका क्या होगा अंत, लेकिन लगे हुए हैं दोनों चाचा भतीजा <laughs> जो भी होगा वीडियो में आगे शर्मा जी के वीडियो में आ जाएगा, मेरे में तो नहीं आएगा। और यहाँ पर मैं लगाने आई इस रूम में झाड़ू, लेकिन यहाँ पर फिर वही काम, साड़ियाँ मम्मी दूसरी संदूक से निकाल रही थी और फिर मेरे को वही काम करने लगा लिया कि देखो कौन सी अच्छी लगती है। और जिज्जी का पेटीकोट जिसमें टाका लगाने लगी थी वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, ये अभी तक उसी में लगी हुई है। मैंने आते कहा, मैंने कहा कि एक घंटा हो गया अभी भी नहीं लगा, कह रही नहीं मैं लगाऊंगी, धीरे धीरे करके लगाऊंगी।
तो जी मैं उधर से फिर बाहर के साइड से झाड़ू लगा के लेके आ गई। मैं मतलब रूम को मैंने नहीं छेड़ा। मैंने कहा चलो ठीक है, आप लोगों का काम हो जाएगा, उसके बाद में देखेंगे। और ये वाली झाड़ू जो है पूरे घर की, ये मेरी कंप्लीट हो चुकी है। और इसके कंप्लीट होने के साथ साथ में आज का व्लॉग भी कंप्लीट हो चुका है। तो आज का व्लॉग अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और मोना मेरे साथ साथ झाड़ू लगा रही है, देखो। मोना को क्या है, ये सारे घर में झाड़ू लगा के आई है, लेकिन जब तक लास्ट कोना अगर बचा हुआ है तो ये उसमें अपना रोल ज़रूर अदा करेगी। अभी भी ये यहाँ पे मेरे साथ लगी हुई थी। चलो कोई बात नहीं, हम लोग अपनी झाड़ू कंप्लीट करते हैं और bye and take care, thanks for watching.